हाय एवरीवन, मैं कैसे हैं आप सब लोग। मैं आपको JKSSB account assistant का जनरल साइंस का फिजिक्स पोर्शन करवाने वाली हूँ, जिसमें ये फिजिक्स का सिलेबस दिया गया है और इसमें मैं आपको मोशन करवाने वाली हूँ आज। Okay, now first of all what is motion. Motion को जानने से पहले हमें रेस्ट के बारे में पता होना चाहिए। रेस्ट क्या है? कोई भी चीज़ जब वो मूव नहीं करती है, एक ही जगह खड़ी रहती है, उसे हम रेस्ट पे कहते हैं। मतलब हमारे सराउंडिंग के अकॉर्डिंग अगर हम रेस्ट पे हैं, अगर हम एक जगह खड़े हैं तो हम बोलेंगे कि हम रेस्ट पे हैं। और कोई भी चीज़ जब वो मूव करती है एक जगह से दूसरी जगह, तो हम बोलते हैं कि वो मोशन में है। जिस तरह से हमें पता है, यहाँ पे एग्जांपल दी गई है बाईसाइकिल की। हमें पता है जब भी साइकिल चलती है तो हम ये क्या बोलते हैं कि वो मोशन में है। ओके, नाउ मोशन के कुछ लॉज हैं, उसे पढ़ने से पहले हमें इनकी टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए। यहाँ पे मैं आपको जो कुछ भी करवाने वाली हूँ वो सब एग्ज़ाम से रेलिवेंट है, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं है। और मैं इंश्योर करूँगी कि जितना भी मैं यहाँ पे पढ़ाऊँ वो सब एग्ज़ाम्स में आया हुआ हो, मतलब कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे मैं जितना भी करवा रही हूँ वो सारा एग्ज़ाम्स के रेलिवेंट है, कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन नहीं है, ना ही हमें ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है। तो अगर आप मेरी वीडियोस देख रहे हैं तो आई विल मेक श्योर कि आपके जितने भी क्वेश्चन जिससे बने, कम से कम उसमें मैक्सिमम 80-90% इसमें से सिलेबस में आए। ओके, नाउ मोशन पढ़ने से पहले कुछ टर्म्स हैं जिनके जैसे कि distance, displacement, speed, velocity, time, acceleration, ये कुछ टर्म्स हैं जो मोशन में बार बार डिस्क्राइब की गई हैं, इसलिए सबसे पहले हम इसे समझते हैं। नाउ और उससे पहले हमें स्केलर एंड वेक्टर क्वांटिटी के बारे में पता होना चाहिए। Now what is scalar and vector quantity? Scalar quantity और वेक्टर क्वांटिटी में क्या डिफरेंस है, ये मैक्सिमम time एग्जाम्स में आता है और इसकी एग्जाम्पल्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्केलर में सिर्फ मैग्नीट्यूड है। मैग्नीट्यूड का मतलब जिसमें सिर्फ अमाउंट के बारे में बताया जाता है या उसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती, जो कि vector quantity magnitude and direction दोनों के बारे में बताया गया है। स्केलर के कुछ एग्जाम्पल्स हैं जैसे कि length, area, volume, speed, mass, density, pressure, temperature, energy, entropy, work, power, ये इसकी एग्जाम्पल्स हैं। वेक्टर क्वांटिटी में क्या एग्जाम्पल्स हैं? Displacement, velocity, acceleration, momentum, force, lift, drag, thrust, weight. ये जो इनके एग्जाम्पल्स हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं।
होता क्या है, एग्जाम्स में मैक्सिमम यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि बताओ कौन सी क्वांटिटी है जिसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड है, या कौन सी क्वांटिटी है जिसमें मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन बोथ है, या ओनली डायरेक्शन डिस्क्राइब की गई है। और इनके एग्जाम्पल्स में which of the following is scalar quantity और which of the following is the vector quantity. इसलिए आप जब भी एग्जाम्स में जाएँ तो आपको ये इसके एग्जाम्पल्स अच्छे से देख के जाएँ। और जब भी हम कोई एग्ज़ाम देने जाते हैं उससे पहले उसका बेसिक नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो स्केलर और वेक्टर क्वांटिटी में डिफरेंस यही है कि स्केलर में मैग्नीट्यूड होता है, वेक्टर में मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन दोनों होती है। जब भी हम किसी वेक्टर की बात करते हैं तो उसमें क्या है, उसे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। मान लो कोई भी क्वांटिटी हमें दी गई है ए, या तो उसे बोल्ड में रिप्रेजेंट किया जाता है, या तो ए के ऊपर एक एरो हेड बनाया जाता है। ए क्या है, हमने कोई भी एंटिटी ले ली है, कोई भी क्वांटिटी ले ली है, ओके। जैसे लेंथ, एरिया, वॉल्यूम, स्पीड, इन सब में कोई भी डायरेक्शन स्पेसिफिक नहीं की गई, इनकी कोई डायरेक्शन नहीं है। कोई भी गाड़ी कहीं भी मूव करे उसमें डायरेक्शन नहीं बताई जाती, सिर्फ ये देखा जाता है कि उसकी कितनी स्पीड है, ओके। नाउ अगर हम यहाँ पे बात करें डिस्प्लेसमेंट की, डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कवर करते हैं, मतलब यहाँ पे हम डायरेक्शन को देखते हैं। एक्सेलरेशन में भी हम डायरेक्शन को देखते हैं। एक्सेलरेशन मतलब rate of change of velocity. ये सारी चीज़ें हमने आगे डिस्क्राइब करनी है। बस इस time आप सिर्फ इतना ध्यान में रखें कि स्केलर क्वांटिटी में सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है and vector quantity magnitude and direction दोनों दिखाई गई हैं, ओके। और इनकी एग्जाम्पल्स ये आप बार बार रिवाइज करें। नाउ अभी हम इन एंटिटीज़ को वन बाय वन समझते हैं। सबसे पहले डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट। हमने पहले देखा डिस्टेंस इज स्केलर क्वांटिटी है एंड डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है। स्केलर क्वांटिटी का मतलब इसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड बताया गया है और डिस्प्लेसमेंट में डायरेक्शन भी बताई गई है। डिस्टेंस हम कैसे, मान लो हमें कहीं इस ए से हमें जाना है इस पोजीशन तक, ये ए है और ये है बी, हमें जाना है इस पोजीशन तक। अगर हम ये पूरा यहाँ से यहाँ इस तरह से ट्रैवल करते हैं तो हम क्या करेंगे, जितनी भी टोटल लेंथ हमने कवर की है उसे हम बोलेंगे डिस्टेंस। जबकि डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, अगर हमें कहीं भी जाने पर जो भी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कवर करते हैं उसे हम डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं, ओके।
तो वो और वो क्या होता है, हमेशा एक स्ट्रेट लाइन मोशन होता है। डिस्प्लेसमेंट हमेशा एक स्ट्रेट लाइन में होगा क्योंकि उसमें हम शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कवर करते हैं। अब देखो जब हम यहाँ से आ, कोई भी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कवर करेंगे तो उसमें क्या होगा, जैसे यहाँ से यहाँ तक गए तो उसमें हम ये देखते हैं कि हम एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करते हैं और हमेशा एक स्ट्रेट लाइन में मूव करते हैं। देखो यहाँ पे डायरेक्शन वर्ड यूज़ किया गया, मतलब डायरेक्शन में हम इसे जाते हैं, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाते हैं, तो क्या है, ये एक वेक्टर क्वांटिटी है और ये पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी और ज़ीरो भी हो सकती है। और डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव ही होता है या ज़ीरो भी हो सकता है, लेकिन नेगेटिव कभी नहीं होता, क्योंकि जब भी हम कोई डिस्टेंस कवर करते हैं तो उसमें हम कुछ ना कुछ डिस्टेंस तो कवर कर ही रहे हैं। मतलब जब भी हम मूव करते हैं, जैसे यहाँ से यहाँ गए, चाहे थोड़ा सा ही गए, चाहे एक कदम चले, दो कदम चले, पर कुछ तो डिस्टेंस कवर किया। और हम कभी नेगेटिव नहीं चलते, नेगेटिव हम कभी जा ही नहीं सकते, ऐसा हो ही नहीं सकता। हम कहीं भी मूव करते, किसी भी डायरेक्शन में मूव करें, हम कुछ तो मूव कर रहे हैं, कुछ तो डिस्टेंस कवर कर रहे हैं। और ज़ीरो भी हो सकता है कि हम एक ही जगह पर खड़े रहें, कहीं जाएं ही ना। ओके, नो डिस्प्लेसमेंट में डिस्प्लेसमेंट भी पॉजिटिव हो सकता है, जैसे यहाँ से यहाँ तक ये कुछ डिस्टेंस कवर किया तो वो पॉजिटिव है। और ज़ीरो भी हो सकता है। ज़ीरो कैसे, जैसे कि अगर हमें इस ए पोजीशन से वापस से ए पोजीशन पर आना है पूरा मूव करके, जब हम पूरा मूव करेंगे उसे डिस्टेंस बोलेंगे। लेकिन डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कवर करना है तो हम ए पॉइंट से मूव ही नहीं करेंगे, वापस से ए पॉइंट पे ही खड़े रहेंगे। तो क्या होगा, ए से ए मूव करने पर हम अगर वहीं पे खड़े रहे तो हमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस ही तो कवर करना है उस जगह तक पहुंचने के लिए, हम पहले से उस जगह पे खड़े हैं, मूव करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो ये क्या हो गया, इसका डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो हो गया क्योंकि हमने यहाँ पे मूव ही नहीं किया। और नेगेटिव भी हो सकता है। और इसका ऐसा यूनिट क्या होता है दोनों का, मीटर। ओके, तो एग्जाम्स में यही, एग्जाम्स में क्वेश्चन आ सकता है कि can be positive, negative, zero और ऑल ऑफ दिस। सो इन सभी को जहाँ पे आप जितने भी पॉइंट्स लिखे गए हैं इस वीडियो में, जितने भी मैंने पॉइंट्स बताए हैं, जितने भी पॉइंट्स लिखे गए हैं, वो सब एग्जाम्स रेलिवेंट हैं। और मैंने जितने भी यहाँ पे पॉइंट्स लिखे हैं या फिर कुछ भी एमसीक्यूज वगैरह दिए हैं ना इसको, इस वीडियो में, वो सारे एग्ज़ाम से कलेक्ट किए हैं, कोई भी एक्स्ट्रा बाहर से नहीं किया है, ना ही मैं कुछ आपको एक्स्ट्रा करवाने वाली हूँ, सब एग्ज़ाम रेलिवेंट है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखें। Now second one is the speed versus velocity. Speed और वेलोसिटी में क्या डिफ, uh, क्या डिफरेंस है अभी? स्पीड क्या होती है, ये हमेशा स्केलर क्वांटिटी और वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी होती है। आपने स्पीड तो हम सभी को पता है, हम कितनी फास्ट चल रहे हैं, कितनी फास्ट चल रहे हैं, हम कोई व्हीकल्स हो गए, वो सब क्या बताते हैं आपको, स्पीड बताते हैं। मतलब तो हम यहाँ पे बात कर रहे थे स्पीड वर्सेस वेलोसिटी की। स्पीड और वेलोसिटी में क्या डिफरेंस होता है? स्पीड एक स्केलर क्वांटिटी है, on the other hand velocity एक वेक्टर क्वांटिटी है। वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है और स्पीड एक स्केलर। और स्पीड क्या होती है, हम जब कहीं भी मूव करते हैं, जिस भी डायरेक्शन में मूव करें, हम किसी ना किसी स्पीड से तो चल ही रहे होंगे। कितनी फास्ट हम मूव करते हैं, अपनी पोजीशन चेंज करते हैं, यहाँ से यहाँ, यहाँ कहीं भी हम अपनी डायरेक्शन चेंज कर रहे हैं, किसी ना किसी स्पीड से तो मूव कर रहे होंगे ना, तो उसे हम बोलेंगे स्पीड। इसमें कोई भी पर्टिकुलर डायरेक्शन नहीं दी गई। और यही अगर स्पीड, अगर हम किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करते time स्पीड की बात करें, फिक्स डायरेक्शन मूव कर रहे होते हैं, तो उसे हम बोलते हैं वेलोसिटी। स्पीड हमेशा पॉजिटिव होती है, वेलोसिटी पॉजिटिव, नेगेटिव या ज़ीरो हो सकती है। ऐसा यूनिट इसमें आ जाएगा मीटर पर सेकेंड दोनों में। कैसे? इसका फॉर्मूला क्या है? Speed is equal to distance by time. Velocity का भी यही होता है, डिस्टेंस बाय time. अभी डिस्टेंस किसमें मेजर करते हैं? डिस्टेंस हमेशा हम मीटर में करेंगे एंड time हम करेंगे सेकेंड में। सो, इसका यूनिट आ जाएगा metre per second. Now second one is the acceleration. Acceleration also important. Acceleration में rate of change of velocity, ये वेलोसिटी की ही एक फॉर्म है जिसमें क्या किया जाता है, वहाँ पे वेलोसिटी बताई गई है कि हम एक ही डायरेक्शन में जब मूव करते हैं, जिस स्पीड के साथ मूव करते हैं उसे वेलोसिटी बोला जाता है। Rate of change of velocity क्या है, जैसे ही वेलोसिटी हम किसी कहीं भी मूव कर रहे हैं एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, जब हम उसकी स्पीड जो है कभी कम करते हैं कभी ज़्यादा करते हैं, उसे ही हम एक्सेलरेशन बोलेंगे। एक्सेलरेशन का मतलब है चेंज ऑफ वेलोसिटी, मतलब velocity per unit time, rate of change of velocity. जब हम पर यूनिट time लगाते हैं ना किसी में भी, तो वो क्या बन जाता है हमारा रेट, उसे हम रेट बोलते हैं कि time के अकॉर्डिंग कितनी वेलोसिटी, कितनी स्पीड चेंज हो रही है, तो उसे हम रेट बोलते हैं। ठीक है, तो एक्सेलरेशन पूरी क्या होगी, rate of change of velocity. ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, क्योंकि वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है तो इससे कोई भी चीज़ डिराइव होगी वो एक वेक्टर क्वांटिटी ही होगी। तो ये उसका फॉर्मूला है और इसका यूनि-, ऐसा यूनिट आ जाएगा मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर। कैसे, वेलोसिटी आ जाती है हमारी मीटर पर सेकेंड, वेलोसिटी आ गई मीटर पर सेकेंड, और जब हम इसको time के साथ डिवाइड करते हैं तो ये भी पर सेकेंड। और ये हम अपने मतलब पहले भी हमें पता है कि जब भी हम सेकेंड को यहाँ पे डिवाइड करें, इसको जब ऊपर की तरफ ले जाएँगे तो metre per second multiply one by S हो जाएगा, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर। इस तरह से हम कोई भी यूनिट जो है किसी का भी डिराइव कर सकते हैं बस उसके फॉर्मूले से। ओके, नाउ इसके आगे एक्सेलरेशन फर्दर कुछ टाइप्स की है। सबसे पहले आती है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन में क्या होता है, जब भी एक वेलोसिटी यूनिफॉर्मली चेंज कर रही है, मतलब एक पर्टिकुलर रेट से चेंज कर रही है, मान लो दो, अ, एक किलोमीटर के बाद हमेशा वेलोसिटी जो है वो 2 मीटर पर सेकेंड चेंज करती है। एक किलोमीटर 2 मीटर पर सेकेंड थी, जब सेकेंड किलोमीटर इसने कवर किया तो इसमें हमेशा 2 किलोमीटर चेंज कर रही है, तो 2 प्लस 2 कितनी हो जाएगी, 4 मीटर पर सेकेंड। अभी इसने फर्दर 1 किलोमीटर और कवर किया तो इसने फिर से 2 किलोमीटर चेंज की, कितनी हो जाएगी, plus two is equal to six metre per second. मतलब इसमें यूनिफॉर्म चेंज हो रहा है, मतलब सेम टाइप का चेंज हो रहा है यूनिफॉर्मली, मतलब एक पर्टिकुलर time कवर करते time, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस कवर करते time पर्टिकुलर इसकी वेलोसिटी चेंज हो रही है, सेम वेलोसिटी चेंज हो रही है, चाहे वो प्लस में हो चाहे वो माइनस में हो, उसे हम यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन बोलेंगे। नाउ ये फर्दर कुछ टाइप्स की है, जैसे एक्सेलरेटेड एंड डी एक्सेलरेटेड और रिटार्डेड वेलोसिटी। एक्सेलरेटेड क्या होती है, जब भी वेलोसिटी इंक्रीज करती है time के साथ, जैसे मैंने अभी एग्जांपल दी थी कि हर एक किलोमीटर पे ये वेलोसिटी जो है 2 मीटर पर सेकेंड चेंज हो रही है किसी की भी। जैसे मान लो अगर कोई बस जा रही है तो हर एक किलोमीटर के बाद वो अपनी ही 2 मीटर पर सेकेंड स्पीड जो है वो इंक्रीज़ कर रही है, तो दूसरे किलोमीटर में वो 4 हो जाएगी, तीसरे किलोमीटर में वो 6 हो जाएगी। तो इस यहाँ पे हमेशा इंक्रीज़ हो रही है वेलोसिटी, तो हम इसे बोलेंगे ये क्या है, एक्सेलरेटेड वेलोसिटी है। नाउ रिटार्डेड वेलोसिटी क्या होता है, रिटार्डेड वेलोसिटी में क्या आएगा, वेलोसिटी डिक्रीज विद time. हमेशा यहाँ पे हमने पहले देखा था कि वो इंक्रीज हो रही है, यहाँ पे हम देखेंगे वेलोसिटी डिक्रीज हो रही है। मान लो अगर 1 किलोमीटर कवर किया तो पहले उसकी वेलोसिटी थी 10 मीटर पर सेकेंड किसी गाड़ी की, तो जब सेकेंड किलोमीटर में के एक और किलोमीटर ऐड हुआ तो उसमें कितने, म-, हम एज्यूम कर लेते हैं कि वो हमेशा 1 मीटर पर सेकेंड डिक्रीज हो रही है हर किलोमीटर के ऐड ऑन पे, तो कितनी रह जाएगी यहाँ पे 9 मीटर पर सेकेंड। वेलोसिटी का मतलब स्पीड वो इतनी कम हो गई। तो जब हम तीसरा किलोमीटर चलेंगे तो वो हमेशा 1 मीटर पर सेकेंड और डिक्रीज होगी, अब इसकी स्पीड हो रह जाएगी 8 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से चल रही है। देन जब हमने दोबारा से अपना डिस्टेंस कवर किया तो 7 मीटर पर सेकेंड से उसकी स्पीड है। तो इस तरह से हमारी स्पीड कम या ज़्यादा होती है तो हमारी वेलोसिटी एक्सेलरेटेड या रिटार्डेड कहलाती है। ओके, नाउ अभी ये सारे जितने भी आ, हमने टर्म्स जो हैं वो डिस्कस की हैं, इसे आप ध्यान से समझें, क्योंकि जब भी आगे कोई वीडियो आने वाली है तो इसी के रिलेटेड होगी। मतलब वहाँ पे हम डायरेक्ट बात करेंगे कि डिस्टेंस क्या है, डिस्प्लेसमेंट कैसे होगा। यहाँ मैंने आपको कहा था कि मैंने प्रीवियस ईयर एमसीक्यू ऐड किए हैं जो डिफरेंट एग्जाम्स में आए हुए हैं, तो ये मैंने वहाँ से कलेक्ट किए हैं। अगर आपसे ये सारे एमसीक्यू सॉल्व हो जाते हैं देन वेल डन, और अगर नहीं हो पाते तो इस वीडियो को दोबारा देखें। So first question, first MCQ, which quantity has direction? Scalar, vector, both, none of these. Second, SI unit of speed is centimeter per second, meter per second square, meter per second or unitless. Instrument used for measuring distance is barometer, speedometer, odometer and ammeter. तो फोर्थ क्वेश्चन है, which of the following is not a scalar quantity? Time, work, volume, torque. Scalar quantity मैंने बताई थी, उसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, डायरेक्शन नहीं होती। वहाँ पे मैंने एग्जाम्पल्स भी दी हुई हैं, तो आप इसे देखें और अच्छे से इन सभी एमसीक्यू का आंसर दें। Which of the following is not a vector quantity? Torque, velocity, distance, displacement. SI unit of time is second और millisecond and minute. Which of the following is not the unit of length? Handspan, meter, lilometer and kilogram. Seventh, eighth question is displacement can be positive, negative, zero, all of the above. Ninth question, velocity changes uniformly in equal interval of time. Uniform velocity, accelerated velocity, retarded velocity, all of the above. Tenth question is rate of change of velocity is known as relative velocity, acceleration, uniform acceleration, momentum. तो ये कुछ एमसीक्यूज थे जो मैंने ऐड किए हैं, आप इन्हें सॉल्व करने की कोशिश करें और आंसर कमेंट बॉक्स में लिखें। जिससे ये एमसीक्यू सॉल्व नहीं हो रहे हैं तो वो इस वीडियो को दोबारा देखें। अगर फिर भी कोई डाउट या क्वेरी रह जाती है तो आप कमेंट सेक्शन में उस क्वेरी को लिखें, मैं उसे वहाँ पे आपकी सॉल्व करूँगी। Okay, thank you.